Hello student, I am leelam chandrakar from department of zoology. आज का हमारा टॉपिक है रिप्रोडक्टिव सिस्टम इन balanoglossus। आज की इस लेक्चर में हम balanoglossus के रिप्रोडक्टिव सिस्टम और उसके लार्वल डेवलपमेंट के बारे में देखेंगे। तो balanoglossus के अंदर दो प्रकार के रिप्रोडक्शन होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है। और इसके अलावा इसके अंदर रीजनरेशन की भी क्षमता पाई जाती है। इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस होती है वो बहुत कम पाई जाती है। इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, तो समर सीजन के अंदर ये जो balanoglossus है, balanoglossus का जो टेल वाला रीजन है, मतलब कि इसका जो ट्रंक रीजन है उसको ये तोड़ता रहता है और प्रत्येक पीस जो है वो आगे जा कर के एक अलग balanoglossus बनाता है और इस प्रकार से इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। ठीक है, साथ ही इसमें रीजनरेशन की कैपेसिटी भी पाई जाती है। मतलब अगर इसका प्रोबोसिस अलग हो गया, कॉलर अलग, कॉलर वाला भाग अलग हो गया या फिर ट्रंक रीजन अलग हो गया, तो प्रत्येक भाग के अंदर रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है। जैसे अगर प्रोबोसिस अलग हो गया तो ये जो प्रोबोसिस है वो धीरे-धीरे, अ, अ, कॉलर और ट्रंक का भी निर्माण कर लेगा। ठीक है, अगर इसका कॉलर, कॉलर वाला भाग अलग हुआ तो कॉलर जो है वो प्रोबोसिस का भी निर्माण कर लेगा और ट्रंक का भी निर्माण कर लेगा। तो इसके तीनों भाग में रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है। ठीक है, अब इसमें मेन होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो ये जो balanoglossus है वो एक यूनिसेक्सुअल एनिमल होते हैं। इसमें मेल और फीमेल जो है वो अलग-अलग होते हैं, लेकिन इसमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म नहीं पाई जाती है। मतलब बाहर से देखकर इसे नहीं पहचाना जा सकता कि कौन सा मेल balanoglossus है और कौन सा फीमेल balanoglossus है। लेकिन अगर इनके गोनेड्स को देखें तो उनको बाहर से देखकर, उनका कलर देखकर पहचान सकते हैं कि कौन मेल है और कौन फीमेल है। ठीक है, लेकिन बाहर से एनिमल को देखकर नहीं पहचान सकते कि कौन, अ, मेल है, कौन सा मेल balanoglossus है और कौन फीमेल balanoglossus है। ठीक है, अब इनका जो गोनेड है उसका पोजीशन क्या है, तो balanoglossus का जो ट्रंक रीजन है, मतलब कि ये वाला जो रीजन होता है सबसे लास्ट वाला जिसको हम ट्रंक रीजन कहते हैं, उस ट्रंक रीजन में बीचों बीच यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल होता है। ठीक है, और एलिमेंट्री कैनाल के दोनों ओर जेनाइटल विंग्स पाए जाते हैं। अब उस जेनाइटल विंग्स में रॉ में लगी हुई गोनेड्स पाई जाती हैं। ठीक है, तो ये इसकी पोजीशन है और इनके प्रत्येक गोनेड से एक डक्ट निकलती है, चाहे वो मेल हो या फिर फीमेल हो। तो प्रत्येक गोनेड से एक डक्ट निकलेगी जिसे गोनोडक्ट कहते हैं। और वो जो गोनोडक्ट है वो एक छिद्र, एक पोर के थ्रू बाहर खुलता है जिसको गोनोपोर कहा जाता है। ठीक है, तो इस गोनेड में टेस्टिस के अंदर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है और ओवरी के अंदर ओवा का फॉर्मेशन होता है।
और दोनों में जो भी गैमेट्स बनते हैं वो गैमेट्स इन गोनोपोर के द्वारा बाहर छोड़ दिए जाते हैं, ठीक है। ये अपने गैमेट को बाहर वाटर में छोड़ते हैं और उस वाटर के अंदर फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है, मतलब कि मेल गैमेट स्पर्म और फीमेल गैमेट ओवा एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं और दोनों आपस में फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें फर्टिलाइजेशन जो है वो एक्सटर्नल होता है और फर्टिलाइजेशन के बाद में इसमें जाइगोट बनता है, ठीक है। अब हम देखते हैं इसमें प्री लार्वल डेवलपमेंट को। तो इसमें डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट होता है, मतलब इसमें लार्वल स्टेज पाई जाती है और इसकी जो लार्वा होती है उसे टोर्नेरिया टोर्नेरिया लार्वा कहते हैं और टोर्नेरिया लार्वा के पहले का जो डेवलपमेंट है उसे प्री लार्वल डेवलपमेंट कहा जाता है, ठीक है। तो वाटर के अंदर क्या होगा, तो यहाँ पे ये जाइगोट है, मतलब कि मेल गैमेट स्पर्म और फीमेल गैमेट आपस में जब फ्यूज होते हैं, जब उसमें फर्टिलाइजेशन होता है तब इसमें जाइगोट बनता है, ठीक है। तो ये है इसका जाइगोट। अब इस जाइगोट के अंदर क्लीवेज होता है। यहाँ पर जो क्लीवेज होता है वो होलोब्लास्टिक इक्वल क्लीवेज होता है, ठीक है। होलो का मतलब होता है कंप्लीट और होलोब्लास्टिक का मतलब ये होता है कि अगर किसी जाइगोट के पूरे के पूरे जाइगोट के अंदर विभाजन की प्रोसेस हो तो उसे हम होलोब्लास्टिक कहते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो ये एक जाइगोट है, अगर इस जाइगोट में पूरे जाइगोट के अंदर में इस प्रकार से डिवीजन हो रहा है तब उसको होलोब्लास्टिक क्लीवेज कहा जाता है, ठीक है। और होलोब्लास्टिक के साथ में इक्वल होती है। इक्वल का मतलब जो सेल बनेगी, जो ब्लास्टोमियर्स बनेंगे वो सेम साइज के बनेंगे, इसलिए इसे होलोब्लास्टिक इक्वल क्लीवेज कहते हैं, ठीक है। तो जब क्लीवेज होता है तो बहुत सारी सेल बनती हैं और जब बहुत सारी सेल्स बनती हैं तो ये एक गेंद के समान स्ट्रक्चर बन जाती हैं इस प्रकार से, इसे मारूला कहते हैं। अब इस मॉरूला के बाद जितनी भी सेल्स हैं वे सेल्स एक लेयर में रूपांतरित हो जाती हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये एक लेयर बना लेती है जिससे बीच में एक कैविटी का फॉर्मेशन हो जाता है। इस कैविटी को बोला जाता है ब्लास्टोसील, ठीक है। और इस स्टेज को हम ब्लास्टुला स्टेज कहते हैं, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन के बाद 12 से 15 घंटे के अंदर इस प्रकार से इसमें ब्लास्टुला बन जाता है। अब 12 से लेकर 24 घंटे के अंदर ब्लास्टुला के अंदर इन्वेजिनेशन की प्रोसेस होती है। तो यहाँ पे ये, यहाँ पे इन्वेजिनेशन हो रही है और इन्वेजिनेशन होने से यहाँ पे एक और कैविटी बन जाती है इस प्रकार से, ठीक है। एक कैविटी तो है ही पहले से जो है ब्लास्टोसील, इसके अलावा एक इन्वेजिनेशन होने से एक और कैविटी बन जाती है जिसको अर्केंटेरॉन कहा जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे ये वाली जो कैविटी है वो है अर्केंटेरॉन और ये वाली कैविटी है ब्लास्टोसील, ठीक है। और जो अर्केंटेरॉन है वहाँ पे एक पोर बन जाते हैं, एक छिद्र बन जाते हैं जिसको ब्लास्टोपोर कहते हैं और इस स्टेज को बोला जाता है गैस्ट्रुला, ठीक है। तो यहाँ तक के डेवलपमेंट को हम प्री लार्वल डेवलपमेंट कहते हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले क्या होगा, जो जाइगोट है उसमें होलोब्लास्टिक इक्वल क्लीवेज होता है जिससे बहुत सारी सेल बनती है और ये एक गेंद के समान स्ट्रक्चर बना लेती हैं जिसको मोरुला कहते हैं। और मोरुला में जब कैविटी बन जाती है तब उसको जिसे ब्लास्टोसिल कहते हैं, तब उस स्टेज को ब्लास्टुला, और जब इसमें इन्वेजिस इन्वेजिनेशन होकर के अर्केंटेरॉन का फॉर्मेशन होगा तब उस स्टेज को बोला जाता है गैस्ट्रुला, ठीक है। अब गैस्ट्रुला की ये जो बाहर की लेयर है वो एपिडर्मिस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये इसकी बाहर की लेयर है जो कि एपिडर्मिस में कन्वर्ट हो जाएगी और इस एपिडर्मिस के ऊपर की ओर थोड़ा थिकनिंग होती है, मोटी एपिडर्मिस होती है। इस मोटी एपिडर्मिस को एपिकल थिकनिंग कहते हैं, ठीक है। और इसके नीचे जो अर्केंटेरॉन है वो रूपांतरित होकर एक और कैविटी बना लेती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये है अर्केंटेरॉन और ये जो अर्केंटेरॉन है इसमें ये रूपांतरित होगा और रूपांतरित होकर के एक और कैविटी बना लेती है। इस कैविटी को बोला जाता है प्रोटोसील, ठीक है। ये वही प्रोटोसील है जो आगे जा कर के प्रोबोसिस का सिलोम बनाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ये है अर्केंटेरॉन। इसका ये जो अर्केंटेरॉन है वो बाद में मॉडिफाइड होकर के, मतलब कि डेवलप होकर के इसका एलिमेंट्री कैनाल गट बनाता है, ठीक है। अब ये जो एपिकल थिकनिंग है उसमें बहुत सारे सीलिया निकल आते हैं इस प्रकार से, इसे एपिकल टफ्ट कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ तक की जो प्रोसेस है वो प्री लार्वल डेवलपमेंट है, यानी कि लार्वा के बनने के पहले का डेवलपमेंट है। अब हम देखते हैं लार्वल डेवलपमेंट को। अब लार्वल डेवलपमेंट में क्या होगा, तो यहाँ पे यहाँ पे एक पोर है जिसको बोला जाता है हाइड्रोपोर, ठीक है। ये एक पोर है, इसमें क्या होता है, ये जो प्रोटोसील है वो ऊपर की तरफ और वेंट्रल साइड की तरफ मूवमेंट करती है। तो यहाँ पर जो प्रोटोसील है वो थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है, और यहाँ पर छोटा है क्योंकि ये नीचे वाला जो पोर्शन है वे अपवर्ड मूवमेंट करता है और थोड़ा सा वेंट्रल साइड की तरफ मतलब कि अपवर्ड मूव मूवमेंट करेगा और थोड़ा सा वेंट्रल साइड की तरफ मूवमेंट करता है, जिससे ये जो कैविटी है वो छोटी रह जाती है, ठीक है। और जिससे यहाँ पे एक और इस, एक स्पेस बन जाती है, उसी स्पेस को बोला जाता है माउथ, ठीक है। तो जब ये कैविटी छोटी हो जाएगी तो यहाँ पे एक छोटा सा स्पेस बन जाता है जिसको माउथ कहा जाता है। और इस माउथ के अपोजिट, अपोजिट एक और छिद्र होता है जिसे जिसे कहते हैं हाइड्रोपोर, ठीक है। इसे, ये जो हाइड्रोपोर है इसे प्रोबोसिस कैनाल या फिर प्रोबोसिस पोर भी कहा जाता है। अब यहाँ पे जो अर्केंटेरॉन है, इसका जो अर्केंटेरॉन है वही डेवलप होकर के इसका स्टमक, इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन बनाएगा और इंटेस्टाइन जो है वो एक पोर द्वारा बाहर खुलते हैं जिसे बोला जाता है एनस, ठीक है। और इस प्रकार जो है वो एम्ब्रियो में एलिमेंट्री कैनाल का फॉर्मेशन हो जाता है और ये टर्नेरिया लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे ये जो टर्नेरिया, यहाँ पे ये टॉर्नेरिया लार्वा दिखाया गया है। इस टॉर्नेरिया लार्वा में पूरा का पूरा एलिमेंट्री कैनाल जो है वो वेल डेवलप है, मतलब कि इसमें इसोफेगस भी है, स्टमक भी है, इंटेस्टाइन भी होगा और नीचे एनस भी होगा, ठीक है। इसके अलावा इसमें दो और स्ट्रक्चर होती है। तो यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है इस प्रकार से, इसको बोला जाता है सिलियरी बैंड, ठीक है। और इसके सीलिया जो है वो बहुत ही छोटे होते हैं जो कि भोजन को ग्रहण करने में हेल्प करता है। दूसरा जो बैंड है वो इनके एनस के सामने होता है, ये वाला, ठीक है। इसको बोला जाता है टेलोट्रॉप, ठीक है। और ये जो टेलोट्रॉक है उसके अंदर के सीलिया जो है वो थोड़ा लंबे होते हैं और ये जो लंबे सीलिया है वो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। तो इस प्रकार से इसके अंदर टॉर्नेरिया लार्वा पाई जाती है। अब लार्वा के अगले सिरे पर एक मोटी एपिडर्मल सेल्स की बनी हुई प्लेट होती है, इस प्रकार से यहाँ पे एक प्लेट पाई जाती है। इस प्लेट को एपिकल प्लेट कहते हैं और इसी प्लेट पर लार्वा के आई स्पॉट होते हैं। तो इसमें वन पेयर आई स्पॉट पाई जाती है, ठीक है। अब इस लार्वा में आगे मेटामॉर्फोसिस होता है। जब इसमें मेटामॉर्फोसिस होता है तो धीरे-धीरे इसमें प्रोबोसिस बनेगा और नीचे वाला जो ये है इसका प्रोबोसिस और नीचे वाला पोर्शन ग्रोथ करके ट्रंक बनाता है इस प्रकार से। और इसके कॉलर वाले भाग में इन्वेजिनेशन की प्रोसेस होती है, ठीक है। तो ये इसका, ये इसका प्रोबोसिस है और ये है ट्रंक। अब इसके जो कॉलर वाले भाग है उसमें इन्वेजिनेशन होती है, ठीक है। जब इन्वेजिनेशन होता है तो तो बीच में इसमें कॉलर बन जाता है, ठीक है। और कॉलर के साथ में इसमें फर्स्ट और सेकंड गिल पोर्स भी बनते हैं और इस प्रकार से इसमें मेटामॉर्फोसिस होती है, ठीक है। और लार्वा जो है वो एडल्ट एनिमल में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो गिल पोर है जो यहाँ पे दो दिखाए थे वो बढ़ करके ये ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। इसकी संख्या जो है वो बढ़ जाएगी और धीरे धीरे इसमें बकल डाइवर्टिकुलम डाइवर्टिकुलम भी डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। अब लार्वा जब मेटामॉर्फोसिस करता है उस समय ये क्या करता है, ये समुद्र के नीचे तली में बैठ जाता है, फिर इसमें मेटामॉर्फोसिस की क्रिया होती है और मेटामॉर्फोसिस के बाद ये जो लार्वा है वो एक एडल्ट balanoglossus बनाता है, ठीक है। और इस प्रकार से इसमें लार्वल डेवलपमेंट होता है।